देश में CRPFE एक ऐसी पेला मिलिटरी फोर्स है जिसमें ती महिला बटालियन भी शामिल है आरेफ में भी ये महिला जवान एक बहतर कड़ी साबित हो रही है अपने फुरुष राथियों के साथ कंदे से कंधा मिला कर ये महिला जवान अपने आपको हर मोर्जे पर 20 साबित कर देए आरेफ में महिला ब्रिकेड तम किसी से कम नहीं अमन के पहरेदारों के इस वाज में सिर्फ फुरुष नहीं महिलाएं भी शामिल है इनकी जाबाजी अमन के दुश्मनों के दाथ खटे करती है ये अपने पुरुष ताथियों के साथ कदम से कदम मिला कर आगे बढ़ती है कंधों से कंधा मिला कर हर मुश्कल से निपढ़ती है हर चीज हर फिल्म में ये आगे है जिन से पीशे नहीं है जब वर्दी पहन कर ये मोर्शे पर निकलती है तो दंगाई डर कर भाग जाते हैं हर महाल में खुद को आजमाने का हुनर इनकी खासियत है क्या हुआ अगर ये घर परिवार से दूर है दिल पर तो घर से पहले वतन का नाम लिखा है हमारे बच्चे बहुत मुश्किल से रहते हैं उनको भी अर्जिस करना पड़ता है जैसे हम इदर अर्जिस करें पॉजयों की जिन्दगी आसार नहीं होती ये महिला जहां रहती हैं जिन जवानों की बीच खुद को पाते हैं उसे ही अपना घर, अपना परिवार मानती है तनहाई के साथ ही कभी-कभी कुछ नगमे बन जाते हैं ये सिर्फ एक गीत नहीं, देश के लिए लड़ने वाले सिपाहियों को कई बार अपनी नीजिस जिंदगी में भी ऐसे ही हालातों से दो-चार होना पड़ता है 24 घंटे रड़ की ड्यूटी के बीच मनोरंजन का वक्त निकालना भी ने खुब आता है इसे एक्स्ट्रा ओर्डनरी टैलेंटी कहेंगे कि सिंगिंग के अलावा डांसिंग में भी माहिर है ये बाला है इस डांस को देखकर आप समझ गया होंगे कि ये महिला जवान जरूर है लेकिन फिल्मी गानों की दिवानगी आप जैसी ही है तभी तो आरे अफ की ये महिला जवान कैटरीना के छक्के छुला रही है जढ़ा के आई ये तो बात हो गई महिला जवानों की अब बात आरे अफ किशा यानि पूरू जवानों की जिन जवानों की जवाजी को देखकर बड़े बड़े दहशत गर्दों के दिल में दहशत बैठ जाती है दरसल वो जवान अपने दिल में क्या कुछ सोचते हैं उसे बातचीत करते हैं जब लड़ने के लिए जाते हैं तब दंगाईयों का मुकाबला करने के लिए जाते हैं उस वक्त दिल में क्या होता है जब लॉड कर आते हैं बैरक में रहते हैं उस वक्त दिल में क्या होता है बाची शुरू करते हैं हमाई साथ तमाम यहाँ पर विनीज जी हमाई साथ मौदूद है विनीज जी क्या कुछ होता है जब आप आरे अफ में आये भरते हुए जब खबर मिलती है कि यहाँ पर कोई दंगा भड़क चुका है निकलने से पहले दिवाग में सब पहले कौन सी पाता थी निकलने से पहले यह सोचता है जो डूटी हमारे डूटी जो फरज है वो निबाने के लिए जाधा सज्जाधा कुछ करते हैं जब छुट्टी नहीं मिलती घरवाले बुलाते रहते हैं पहुच नहीं पाते उस वक्त दिल में क्या कुछ चलता है ये भी जान लेत हैं कभी ऐसा हुआ घरवालों ने बुला रहा है हूँ कि आप पहुंचे घर में फर्ज बुला रहा है कि अभी तो मौका नहीं मिलनेधा इसा होता है सर लेकिन फर्ज पहले बनता है आपकी माता जी ने या फिर आपके पिता जी ने आपको बुलाया हो बहुत मन हो लेकिन फिर भी हाँ छुटी ना मिली हो उस वक्त क्या कुछ जिल में रहा किस तरह से सांतो ना दी घरवालों को इसे बहुत बार हुआ है सर क्योंकि छुटी मिलता नहीं या कभी अचानक ड्यूटी आ जाना या कहीं अचानक मजबूरी कोई हो जाता है नफरी कम हो जाने के जासे छुटी नहीं मिल पाता है उसे में हम घरवाले को फोन करके या कोई बात है इसे बोलके जैसे अभी छुटी नहीं मिल सकता है इसके वज़ासे हम अभी थोड़े दिन बाद दो दिन के बाद आ सकते हैं क्योंकि मजबूरी है अभी एक तो नौकरी है और फिर देश सेवा के लिए हम आए हैं इसके वज़ासे मान जाते हैं घरवाले पिता जी मान जाएंगे, माता जी मान जाएंगी, पत्नी मान जाएंगी, मैच्छे और होते हैं लेकिन बच्चे नहीं मानते हैं बच्चे तो नहीं मानते हैं, फोन पो बुलाते रहते हैं पापा आजाओ लेकिन मजबूरी हैं नहीं आपाते हैं बोलते हैं कि हम दो दिन, चार दिन, दस दिन के बाद आ जाएंगे बेटा लेकिन इस बात को धहरे से समझो हाँ कुज दो बाद शायद ये बच्चे भी तमाम चीजों को समझने लगे और भी हमारे कई साथ ही आपर बच्चे हुए उनसे भी बात चीत करते हैं आखिरकार उन किस दरे की प्रतिक्रिया देते हैं दोस्तों बोलते हैं तो देश के सवा हम भी कुशिश करते हैं लेकिन कि किसी कारण वाश भरती नहीं हो पाते हैं वह भी दुख से बोलते हैं कि हम भरती नहीं हुई लेकिन तु ठीक टाक है देश हवा कर ले अच्छी देश हवा कर ले त्याग रहे हैं ही बोलती है किसी दीतर से मन पहलाते हैं दोस्तों के साथ मजग करते हैं अच्छे से महँखंची एंगतर फ्ल्म 누ुनाा गण्यों और्स सिंट्र-वल्ठ Canvas चे रहते हैं अपनी और एक दुसरे को बताते हैं उनकी बात सब्सक्कों करते हैं आ है स्कूर्ट और करते करने ठैश्या को फिल्म रोवालियों से ज्यादा तो सर और याँ पर बता है कि घरवाली सुन लिया की mobilize अपर नगशनी हो सकती ज्बंच ifferनेन recognize, इस धी फिल्म फिल्म करौर वी रा गुल संदे से आते हैं हमें तड़ पाते हैं वो चिट्टी आती है वो पूछे जाती है किस घर कब आओगे लिखो कब आओगे कि तुम बिन ये घर सूना सूना है हम याप कोई भी नहीं चाहते हैं देश में समाज में दंगे भढ़के लेकिन अगर ऐसा होता है तो आयएफ की जवान इन दंगों से निबटने के लिए पूरी तरह से तयार है यह जवान अपने परिजनों से दूर रहते हैं लेकिन इस बात की कोशिश करते रहते हैं कि आप अपने परिजनों से कभी भी ना विश्ड़ें देश के लिए समाज के लिए ये इस पॉज का फर्ज है लेकिन हमाना आपका फर्ज क्या है क्यों होते हैं दंगे क्यों शांती से नहीं रहते लोग यह फॉज समाज को बहुत कुछ दिखाती है और अब बारी आपकी है हमार ऐसे तो दिल दुश्मन के हिलते में